हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे Veg Jalfrezi. ये बहुत ही टेस्टी होती है खाने में और बहुत ही जल्दी बनती है। इसको हार्डली 15 से 20 मिनट्स लगते हैं बनने में।
तो यहाँ पे मैंने लिया है एक पैन। पैन के अंदर मैंने ऐड किया है थोड़ा सा ऑयल और अब हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं पनीर के पीसेस को, जिन्हें हमें फ्राई करना है। तो आप इसे अलट पलट के चारों साइड से अच्छे से फ्राई कर लीजिए। इस सब्ज़ी के लिए आपको सारी vegetables लेंथ वाइज ही कट करनी है। ये देखिए पनीर के पीसेस बिल्कुल रेडी हैं। और अब इसी पैन के अंदर हम ऐड करेंगे कैरेट और बीन्स को और इनको भी अच्छे से स्टर फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। इसको हाई फ्लेम पे ही स्टर फ्राई करना है ताकि इन vegetables का क्रंच बना रहे। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे कैप्सिकम। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ ग्रीन कैप्सिकम ली है, आप चाहें तो रेड और येलो कैप्सिकम भी ले सकते हैं। इसको भी हम अच्छे से स्टर फ्राई कर लेंगे एक मिनट के लिए। और एंड में हम इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटोज़। टमाटोज़ को हमने डीसीड करके लेंथ वाइज कट कर लिया है और हमारी स्टर फ्राई vegetables बिल्कुल रेडी हैं। तो इनको हम एक प्लेट पे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ली है एक कढ़ाई जिसके अंदर मैंने ऐड किया है थोड़ा सा ऑयल। इसके अंदर अब हम ऐड करेंगे जीरा, कलौंजी, इसको अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे अनियंस। इसके साथ ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे हरी मिर्च और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तब तक हम अपनी टमाटो प्यूरी बना के तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक मिक्सर जार में लिए हैं टमाटोज़, अदरक का टुकड़ा और साथ ही में दो लहसुन की कलियाँ। तो इसकी प्यूरी बना के हम अच्छे से रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमारा प्याज जो है अच्छे से भुन चुका है। तो इसके अंदर अब मैंने ऐड की है टमाटो प्यूरी। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे नमक, लाल मिर्च, धनिया, हल्दी, अमचूर पाउडर और थोड़ी सी कसूरी मेथी। इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इस मसाले को हमें घी रिलीज़ होने तक अच्छे से पकाना है।
ये देखिए हमारा मसाला बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे हमारी स्टर फ्राइड vegetables. तो बस अब हम इसको यहाँ पे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे, लेकिन हमें हल्के हाथों से ही इसे मिक्स करना है, अदरवाइज़ हमारे पनीर के जो पीसेस हैं वो टूट सकते हैं। अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए खुला ही पकने देंगे और हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको धनिया पत्ती के साथ गार्निश करेंगे और आप इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगी ये सब्ज़ी, बहुत टेस्टी बनती है।